ओके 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 प्लीज साइलेंस बात बंद करो लास्ट आप हमने प्रोजेक्टाइल स्टार्ट किया था प्रोजेक्टाइल मोशन हमने दो तरीके से discuss की थी कि या तो ground to ground मैंने बताया था और या मैंने बताया था top of the building से horizontally एक प्रोजेक्टाइल को गेरना और वो finally जो है ground पर land करेगा so मैंने ये बताया था कि अगर एक प्रोजेक्टाइल को v velocity से हमने project किया at an angle of theta तो वो projectile की initial velocity के दो components होंगे v cos theta and v sin theta और इस case में मैंने ये भी बताया था कि ये इसकी initial velocity माने जाएगी projectile उपर भी जा रहा है नीचे भी आ रहा है और आगे भी जा रहा है projectile की उपर जाने की initial velocity v sin theta फिर decrease हो जाएगी decrease हो जाएगी and topmost point पे vertical velocity क्या हो जाएगी 0 तो topmost point पे vertical velocity 0 फिर उसके बाद vertical velocity increase, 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 increase and increase और horizontal velocity कहीं पर भी check कर लेना it will remain same क्या ये point सबको clear है ऐसा हमने discuss किया था फिर एक आध example भी किया था जिसके discussion आज theory करवाने के बाद मैं end में करूँगा ठीक तो हम कुछ results करते हैं जो standard results है projectile के तो standard results के अंदर सबसे पहला result suppose करो ग्राउंड आपने एक projectile को V velocity से project किया at an angle of theta और वो ground पे आके गिरा projectile की initial velocity मैंने बताया V cos theta projectile की initial vertical velocity is V into sin of theta projectile ने y distance बढ़ाया increase, increase, increase और यहाँ पर y या height की value क्या आ गई maximum maximum तो this is known as maximum height covered by the projectile maximum height का जो axis है वो क्या है? y वो axis नहीं है वो y तो projectile ने जादा से जादा height जो cover की उसको maximum height का नाम देने projectile यहां से यहां पे topmost point पे T1 time पे आएगा और रदर इसको HM से represent करते हैं HM का मतलब maximum height तो projectile topmost point पे T1 time पे आएगा T1 को बोलते हैं time of ascend उपर जाने का time topmost point पे जाने का time उसी तरीके से यह projectile यहां से नीचे आएगा और कितनी देर में नीचे आएगा in time T2 इसको बोलते हैं time of descent time of ascend time of descent projectile कितनी देर के लिए हवा में रहेगा T1 plus T2 जिसको बोलते है time of flight time of flight time of flight हमेशा किसके इक लोगा time of ascent plus time of descent projectile ground पे ground जमीन पे उसने कितना distance cover किया? r जमीनी distance, height नी जमीन पे कितना distance cover किया? r r को बोलते है range of projectile तो r का मतलब है range of projectile क्या ये point clear ये term समझ में आ रही है जब मैं बोलूँगा range तो ground का distance जब मैं बोलूँगा height तो y-axis का distance तो diagram बनाओ प्लीज फ्वान में एα जफ्श छोप्छाटा ये तो बोलूँगा जब साइल प्वान न्योज़ाई प्लूँगा ये प्लीज़ा थे अफ्थे हैं एाऑ्टागा रहाऊ ये अजटिए का रहे बनाओ प्लूबा-प्छोपशप侍 प्लीज़ाई ए t झाल झाल कर दो कर दो कर दो तो इस ट्राग्राम को देखते हुए पहला टॉपिक है एक्सप्रेशन फॉर एक्सप्रेशन फॉर मैक्सिमम हाइट हम वैल्यू निकालना चाहते हैं मैक्सिमम हाइट एच अफ एम क्या होगी त्राग्राम को देखते हैं त्राग्राम को देखते हैं कि आपको अगर ये कहा जाए एक्सप्रेशन फॉर मैक्सिमम हाइट मैक्सिमम हाइट जो डिस्टेंस है ये देखने है कि वो य के अलॉंग है या वो एक्स के अलॉंग है य के अलॉंग है हाइट तो य के अलॉंग होगी ना अगर मैं यह बोलता हूँ, expression for range तो range किसके along है, x के along है तो जब distance y के along निकालने है तो axis भी क्या चलेगा फिर, y-axis क्योंकि हमने इस type के question में यह बहुत important है कि हम x-axis में काम कर रहे हैं या फिर हम y में काम कर रहे हैं इसमें हम किसमें काम कर रहे हैं? y में काम कर रहे हैं, तो y-axis लेते हैं अच्छा, पहले देख लो, y-axis में बताओ ये body के अंदर मुझे ये निकालना है ये height निकालने का मतलब body का यहां से यहां तक आना यहां से यहां तक की journey क्योंकि यहां से यहां तक की journey में body ने y में displacement कितनी कवर की? h m, x में कितनी की? r का half, r by 2 ये वाला distance point समझ में आ रहे हैं तो अगर मैं ये पूछता हूँ कि यहां से यहां body आई तो उसने 2 displacement simultaneously cover किये कोई student कह रहा था displacement तो ये होती है, c-d distance हाँ, वो तो net displacement होती है पर मैं कह रहा हूँ कि y में अलग बताओ, x में अलग बताओ तो y में कितनी होगी h m x में क्या होगी यहां से यहां तक, पर क्योंकि मेरा axis क्या चल रहा है y तो बताओ, इसमें displacement कितनी cover होगी इस case में, h of m कौनसा axis है? y y axis में displacement क्या count होगी यहां से यहां तक? h m अचा, ball against gravity जा रही है इस journey के दौरान, तो बो acceleration कितनी होगी? minus याद रखना, इतने part of journey में acceleration due to gravity minus g against gravity और next part of journey में body नीचे आ रही है, तो it should be plus g ठीक? पर क्योंकि हम तो यहां से यहां की journey ले रहे हैं यहां से यहां की journey में topmost point पे vertical velocity क्या हो जाएगी? 0 topmost point पे velocity उपर जाने की 0, हाँ, हलांकि x-axis की velocity will always remain same, यह नीचेंज होती है तो यहां से यहां की journey में, initial velocity बोलो y-axis में क्या होगी? initial velocity, अब क्या बोलेंगे? v sin theta और final velocity क्या होगी? final velocity is equal to 0 यह point समझ में आ रहे हैं कि आपने x को देखना ही नहीं आपने सब को सिरफ y के लॉंग देखना है तो आपने यह बोलना है कि यहां से यहां initial velocity is v sin theta and final velocity is 0 यह point सब को clear है यहां तक तो इस पूरी values में आपको initial velocity पता है, final पता है g पता है, you can apply v square minus u square to as तो बोलो, final velocity कितनी है, 0 initial कितनी है, v sin theta acceleration कितनी है minus g and height कितनी है, h m तो इस सारी values को हमने v square minus u square to as में put किया तो यहां से जब solve किया minus v square sin square theta is minus 2 g times h m तो यहां से maximum height का formula बन गया v square sin square theta divided by 2 g तो यह formula है, expression है to calculate the maximum height of the projectile तो आज की बाद जब numerical आएगा to calculate the maximum height तो maximum height की calculation में हम यह components ने draw करेंगे हम सीधा formula apply करेंगे पर यह point समझ में आया यह कैसे लिखा मैंने कि इस journey में, यहां से यहां की journey में final velocity 0 y-axis की, initial velocity y-axis में v sin theta acceleration minus g और हमने apply किया v square minus u square 2a है तो देखो, expression for maximum height ओडाथ सवड़ान की एंचे sì देखो, आज की देखो, चैजकी एंचेद चतेだ झाल झाल एक्सप्रेशन क्लियर है next expression है इसी में expression for time of ascent time of ascent तो हमें time of ascent t1 को calculate करने क्या होगा time of ascent ठीक इसी problem में ground से topmost point पे जितना भी time लगा उसो time of ascent बोलते हैं ठीक अब फिर से मुझे journey कहां से कहां consider करनी है यहां से यहां तक क्योंकि मुझे time कहां से कहां निकालना है यहां से यहां तक तो यह time है कितना t1 t1 को क्या बोलते है time of ascent तो सारी values exactly same रहेंगी जो भी हमने लिया क्योंकि मैं यहां से यहां तक की journey consider कर रहा हूं तो initial velocity v sin theta y axis की final velocity vy is equal to 0 सब कुछ same है बस equation मैं change कर रहा हूं इस बार मैं apply करना चाहता हूं v is u plus 80 तो v final velocity की जगा 0 initial velocity की जगा v sin theta acceleration की जगा minus g और time is t1 तो t1 के लिए solve करो v sin theta इदर जाएगा divide by g होगा तो आपके पास यह time आ गया इसको time of ascent बोलते हैं तो topmost point पर आने के time को time of ascent बोलते हैं and this is the expression for time of ascent तो यही MARTIN आपς है जगा करी तु теперь आप 창े पास्ट मेटा क्जस्ट रशाफाफाН तो बlogにOWके तो चरा दोगापाः जशाजल है आक्ट okay तोगाई तो पास्ट करेपा हैं तो बуждoo टीक, टाइम और सेंट क्लियर हो गया, अविशे क्लियर है यहां तक, next is expression for time of descent, time of descent, नीचे आने के time को हम calculate करेंगे, time of descent, इस सारी values मुझे मिटानी पड़ेंगी, क्यों? क्योंकि अब मेरी जर्नी चेंज हो गई, अब मेरी जर्नी कहां से कहां start होगी, यहां से यहां पे, क्योंकि पहले मैं time of ascent निकाल ला था, ऊपर जाने का time, तो मेरी जर्नी यहां से यहां तक की थी, अब मुझे time निकालने नीचे आने का time, तो मेरी जर्नी यहां से यहां तक होगी, clear है यहां तक, तो फिर से start करते हैं, axis क्या लें, कुछ भी ले सकते हैं वैसे तो, x भी ले लो, y भी ले लो, मैं y axis लेना ही पसंद करूँगा, क्योंकि y axis में बताओ, यहां से जब body यहां आती है, तो y में displacement कितनी cover होती है, h m, x में कितनी होती है, यह वाली जर्नी, अब यह आदी जर्नी तो मुझे पता नहीं कितनी है, तो मैं x axis में लेना पसंद नहीं करूँगा, मैं y में लूँगा, तो फिर से एक बार y axis, कोई मुझे यह बताएगा, कि y axis में जर्नी यहां से start होती है, तो y axis की initial velocity बोलो कितनी, बिल्कुल सही, क्यांकि y axis की अब यह velocity जर्नी के लिए initial मनी जाएगी, final कितनी मुझे पता नहीं, मुझे नहीं पता किस velocity से hit करेगी, तो नहीं लेंगे कोई दिक्कत नहीं, तो initial तो कम से कम 0 पता है, नीचे आते हुए acceleration due to gravity बोलो, plus g, नीचे आ रहे हैं तो plus g, नीचे आने के time को क्या लिखेंगे यहाँ पर, t, 2, displacement नीचे आते हुए body ने कितनी cover की, h m, नीचे आते हुए y axis चल रहे हैं, तो y के displacement, body जब यहां से यहां आई, तो उसने कितनी height cover कर ली, h m, क्या point clear है यहां तक, ठीक है यहां तक, तो इसके अंदर, अब आप apply करो, नीचे आते हुए, s is ut plus half, a t square, क्योंकि v तो मुझे पता नहीं, तो u तो मुझे पता है, s की जगा क्या put करेंगे, h m, s की जगा क्या put करेंगे, h m, u initial कितना है, 0, initial y axis की velocity इसमें क्या चल रही है, 0, half acceleration, g into t2 का square, ठीक है, values put कर दी, height की जगा h m, initial velocity की जगा 0, क्योंकि top most point पे initial velocity is 0, और half into कितना g t, square, y axis की value लिखे नहीं तो उमने फिर से लिखनी पड़ेंगी, change हुई है, पहले से, y axis की value से इम थोड़ा चलेंगी, इसको निया बनाऊ, इस समझे आ रहा है ना, ठीक है, okay, maximum height का formula अभी बेडराइव किया, कितना था, v square, sin square, theta, divided by, 2g, is half, g, into t2 का, square, 2 से 2 कैंसल, तो यहां से, t2 square, will be equal to, v square, sin square, theta, divided by g square, under root लेंगे, तो v sin theta by, same answer आ गया, जो time of ascent का था, solve करेंगे, तो time of ascent, और time of descent का answer exactly, same answer. और बाफेंगे, तो आफेंगे, तो यहां से, और अपया, तो का दो, और खूँए, तूँए, तो, तो अब का दो, झाउगेंगे, तो, प्यादाएंगे, तो जो, it means projectile motion में time of ascent is equal to time of descent V sin theta by J ठीक यहां तो time of ascent or descent की value exactly same expression for time of flight expression for time of flight time of flight क्या होता है T, बड़ा T कि कितनी देर बोड़ी हवा में रही Ankita expression for time of flight time of flight at T बोलो वो किसके equal होती है T1 प्लस T2 तो T is equal to V sin theta by G plus V sin theta by G तो time of flight is 2 V sin theta by G तो time of flight double हो जाएगा time of ascent है time of descent से हुआा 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 है धुआा हुआा हुआा प्लस T2 जाते हुआा है 온 ट्रिक्यात्थ next is expression expression for range R expression for range R underline ठीक सबसे पहले ये डिसाइड करेंगे range Y का distance है की X का तो X इहां पर क्या लिखेंगे तो equation किस axis के along लगेगी? X चलो अब सब कुछ X में देखते है X axis में सबसे पहली चीज velocity हमेशा क्या रहती है? कितनी बोलो V cos theta क्योंकि इस तरफ कौन सी velocity चल रही है X में V cos theta और वो हमेशा V cos theta ही रहेगी point number one clear? displacement या distance कितना cover किया इस body ने? R क्योंकि पूरी जर्नी में X के along displacement इस R और कितने time में किया? T1 की T2 की capital T capital T क्योंकि capital T time के लिए body हवा में रही उसके बाद तो ground पे आगी तो capital R distance में time of ascent भी आएगा time of descent भी आएगा यानि की capital T दोनों का sum आएगा और X axis में क्योंकि velocity constant है तो एक equation apply की जा सकती है S is equal to VT क्योंकि जो velocity constant होती है motion in 1D में हमने discuss किया जब velocity constant है तो you can apply S is equal to VT तो यहाँ से S की जगा क्या पूट करेंगे R V की जगा क्या पूट करेंगे V cos theta और time की जगा time of flight तो S की जगा पूट करेंगे R V की जगा पूट करेंगे V cos theta और time की जगा capital T क्या point clear है तो R is equal to V into cos theta time of flight का formula बोलो क्या था 2V sin theta divided by G तो R is equal to V square 2 sin theta cos theta divided by G और 2 into sin theta into cos theta को maths में हम क्या लिख सकते हैं V square sin of 2 theta by G ये लो तो एक expression किसका आगया? range का maths का formula है ना 2 sin theta cos theta sin 2 theta तो आपके पास value आगई V square sin 2 theta by G तीक ठीक है आतल तो रेंज का फॉर्मुला आगया अच्छा अब देखो रेंज का फॉर्मुला आपके पास इसके इकोल आगया next जो टॉपिक है that is expression for maximum range expression for maximum range तो maximum range का मतलब क्या है कि जादा से जादा दूरी cover हो ground पे मैं बॉल को ऐसे फैंकना चाहता हूँ ताकि वो बहुत दूर जाके गिरे तो maximum distance cover करे पार की value में क्या चाहता हूँ क्या हो maximum अब आप कहोगे सर अगर बहुत दूर एक बॉल को गेर नहीं चाहते हो तो velocity को क्या कर लो increase जितनी थैस है कोगे बॉल उतनी दूर जाके गिरेगी हाँ ठीक है कोई दिक्कत नहीं 100 meter per second की जगह 1000 meter per second पे गेर लो कोई कहता है 2000 meter per second पे गेर लो तो range बढ़ती जाएगी सही है पर मैं बताना भूल गया कि मैं बॉल को गेर कैसे रहा था मैं बॉल को मेरी मर्जी है किसी भी एंगल पे गेर हूँ तो मैं 90 degree पे गेर रहा था ठीक है 90 degree ऊपर गेर रहा हूँ अब ऊपर गेरूँगा तो घूम के बॉल नीचे पेरो में आ जाएगी तो range कहां कवर होई मैंने ये थोड़ना कहा कि maximum height कवर करवा हो मैंने कहा मुझे ground का distance जादा कवर करना है जैसे वो game नहीं आती javeline throw या arrow फैंकते हैं या जो भी short put वारा फैंकते हो तो basically क्या होता है एक बंद अपने पूरी जान लगा की गेरता है ना ये तो है नहीं की कम velocity पर गेरेगा कुछ भी तो पूरी जितनी velocity दे सकता है उतनी velocity पर गेरता है मानलो दो students है दोनों के दोनों 100 meter per second की velocity से arrow को फैंक सकते हैं दोनों कि इतनी capacity है 100 से जादा नहीं कर सकते लेकिन फिर भी एक का arrow दूर गिर सकता है एक का पास अब किसी कोई अगर arrow 90 degree पर गेर देगा फिर तो उसके पैर भी जाकी गेरेगा बहुत ही नजदीक और अगर मानलो कोई suppose इस direction में गेर देगा तो भी वो range जादा कबर नहीं करेगा तो भी नीचे टकरा जाएगा तो मैं कितने angle पर उस arrow को तो गेर हूँ ताकि उसकी दूरी maximum से maximum without changing the velocity मैं यह चाहता हूँ 100 180 360 360 180 180 तो ऐसा हो गया कि ground इधर समींगा ना इस ground 180 उल्टी नहीं 180 तो नहीं हो सकता 45 वोला अच्छा देखो चेक करते है range का जो formula होता है वो होता है v square sine of 2 theta by g अब मैंने का v को change नहीं करना v, g दोनों को क्या रखना है constant और range को maximum करना है अब मेरे हाथ में सिर्फ angle ही है तो मैं चाहता हूँ कि अगर range क्या हो maximum ऐसा तब होगा जब sine 2 theta की value भी क्या आएगी maximum और sine of any angle की maximum value maximum मेशा 1 ही निगलती है और ऐसा तब होगा जब यह theta कितना होगा 45 क्योंकि 45 होने पे 2 into 45 क्या हो जएगा 90 sine 90 क्या होता है 1 तो it means कि maximum r की value maximum तब आएगी जब v square sine 2 theta क्या हो जाएगा 1 तो यह expression किसका आगया maximum range का तो याद रखना आज के बाद कभी भी long jump की अगर आपने क्योंकि long jump में भी ground का distance हमेशा cover हो अपनी body को 45 degree पे ही jump करवाना javelian throw की arrow को throw करने 45 degree पे ही project करवाना जितनी भी velocity से project करोगे उसकी दूरी maximum ही निकल के आएगे तो standard result है if projectile is projected at an angle of 45 degree तो range is always maximum तो note करो यह maximum range का formula आगया तो अगर तो किसी question में कुछ नहीं बोला बस range बोला फिर तो angle भी देगा वो 30 degree, 60 degree अगर वो बोलता है कि maximum range क्या होगा? 45 टीक, आचा, नेक्स टी रेंज रेंज रिमेंस same if angle of projection is theta or 90 minus theta लिखो, प्रूफ करेंगे इसे लो टे सपटे थैसंधे थेक्षट छीक, प्रूब सेस्टार्ट करेंगे अशेए इसे लोला जटूप hm टाल टेस्योफ लोला झाल लुट सेट एंब इसे कर लेते हैं if angle of projection is theta तो range का formula बोलो v square sin 2 theta by g यही किया if angle of projection is 90 minus theta तो range का formula is v square sin of 2 into 90 minus theta by g यह फिर v square sin of 2 into 90 180 minus 2 theta by g अब हमने coordinates किये थे coordinates में यह देखा था कि 180 minus 2 theta किस coordinate में होता है second coordinate में और क्योंगी 180 है तो sin positive रहेगा second coordinate में sin sign रहेगा कि 180 है और क्या बन जाएगा इसको ऐसे रिख सकते हैं तो range का answer फिर से exactly क्या जाएगा same तो इसलिए कोई फरक नहीं पड़ता आपने एक projectile को theta पे project किया या 90 minus theta पे किया range उसकी क्या रहेगी same पॉइंट समय रहे है यहाथ है तो mathematically हो गया ना proof क्योंकि sin of 180 minus 2 theta is again sin 2 theta झाएगा रहे है क्योंकि जैसे अगर आपको किसी निमेरिकल में आ जाए अबजेक्टिव कोश्चन में पूछा जाता है कि if angle of projection is 30 degree तो बताओ कि second angle क्या होगा कि ताकि range सेम रहे 30 degree and 60 90 में 30 is 60 तो अगर आप एक projectile को 30 degree पे गिरते हो 30 degree पे वो मालनों यहाँ के गिरते है at a distance of hour या फिर according to this formula इसको किते डिगरी पे गिरते हो 60 तो भी उसकी range की value क्या रहेगी exactly same ठीक है ना तो ऐसे बहुत सारे question आते है एक projectile को 50 degree पे गिरा तो दूस्थे को कितने पे गिरे है 90 मेंस 50 आने की 40 पे ताकि range की value remains same ठीक है यहाँ तक तो अगर आप एक projectile को 30 पे गिरते हो तो वो कोई R कवर करेगा अगर आप उसी projectile को उसी velocity से 60 पे गिरते हो तो हमें करने की जुरूत नहीं बार-बार तो अगर angle 30 होगा तो दूसरा 90 माइनस 30 आने की 60 तो range same ही आए कि उसमें आगी किसी numerical में करके देख लेना पता लग जाएगा 30 60 पे आन सा same ही आने वाला है point समझ में आ रहा है यहाँ तक doubt आप जाएक किसमें समझा गया ठीक कुड़ाओ इसमें कुड़ाओ नेक्स्टे नेक्स्टे देखो सब्स्पोस यह एक वी विलॉस्टी से प्रजेक्टाल को प्रजेक्ट किया अट अगल अफ थीटा फिर से फिकर टॉक कर रहो हूं वैसे तो दिस इस वी कॉस थीटा दिस इस वी साइन थीटा यह फिगर थी और यह क्या थी maximum height थी maximum height है अब यह distance क्या होता है range, this is r यह क्लिर रहे हैं यहान तक अब नॉर्मली बाइस्मिट्री वैसे तो मैं दिखा रहा हूं कि यह symmetrical parabola बनता है इस shape को parabola बोलते हैं तो वैसे तो मैं दिखा रहा हूं बाइस्मिट्री कि यह distance और यह distance same है और mathematically अभी तक हमने prove नहीं किया कि यह distance सच्च में इसके equal है कि नहीं तो अगला topic यही है कि मान लेते हैं कि यहां से यहां तक का distance suppose कितने है और मुझे prove करना है to prove that x is equal to r by 2 यानि कि to prove यह लिख लो यह लिख लो कि maximum height maximum height h of m is always at midpoint of range maximum height होती है prove करो कि range के हमेशा midpoint पे होती है तो यह distance अगर x है तो prove करो कि x कि के equal है? r by 2 के equal है बनाओ कि भाइ बनाओ अगर बहल कि अजय को बहल कि अ कि अजय को बहल दो बहल को अजय को है अपर सा भाफ ठमिवे हंगी के लिवक। अच्छा इसको करने के लिगे बताओ maximum height यह maximum height है जब यह ball यहां से यहां चलेगी तो कितनी देर में यहां पहुंचेगी in time t1 where t1 is known as time of ascent. तो कि maximum height पे पहुंचने के time को क्या बोलते हैं? time of ascent. ठीक है? तो इसका मतलब कि जब यह maximum height पे पहुंचेगी तो इसकी x में displacement कितनी कवर होगी? x और y में कितनी होगी? hm. तो इस point पर आते ही y में displacement count होगी? hm और x में कितनी? x. तो एक काम करते हैं हम x, x में x निकालते हैं x, x में यह बताओ velocity की value हमेशा क्या रहती है? बोलो कितनी है इसमें? x तो v cos θ विलॉस्टी रहेगी time maximum height पे पहुंचने का t1 रहेगा और displacement x एकसे में x रहेगी x एकसे में इसमें कांसी एकसे एकसे अप्लाई कर सकते हैं x एकसे क्योंकि velocity is constant तो s की जगा क्या पूट करें? x v की जगा v cos θ और time की जगा t1 और t1 क्या बोलते है? time of ascent. तो यहाँ पर क्या बन जाएगा? v cos θ और time t1 की जगा बोलो क्या? v sin θ by g क्योंकि time t1 का मतलब क्या होता है? time of ascent clear है यहाँ तर? तो x की value solve करके आजाएगी v square into sin θ into cos θ divided by g ठीक? अचित clear है? अचित ठीक? अब शेक ठीक तो इसमें range का formula बोलो क्या होता था? v square sin 2 θ by g यह range होती है range को अगर expand करें sin 2 θ को 2 sin θ cos θ by g यह मेरे पास range आ गई this is our equation number 2 sine 2 θ को लिख लिख लिए 2 sin θ into cos θ ठीक? range का formula लिख लिख लिए ठीक? कुछ cancel हो जाएगा, सिरफ एक number बच जाएगा और वो है 2, divide करके देखो, sin से sin, cos से cos, v2, v2, g से g, सब cancel, 2 बचेगा, तो यहां से solve करके क्या जाएगा, x is equal to r by, यही प्रूफ करना था, x is equal to r by 2, देखो, मैंने क्या किया, x निकाल के रख लिया, x क्लियर है, range का फॉर्मॉला क्या है, v2, sin 2, theta को math in expand करेंगे, तो 2 sin cos, इस term को इस से divide करना है, तो x by r, फिर v2 से v2 के answer, sin से sin, cos से cos, g से g, क्या बच गया, सिरफ 2, इसमें 2 नहीं है, इसमें 2 है, तो 1 by 2, answer, ठीक, क्या यह point सबको clear है, ठीक, तो यह प्रूफ हो गया कि जो maximum height है, वो exactly, इसके mid point पे ही निकलेगी, okay, देखो next, देखो next, क्या होगा चराग? यह 2 नहीं है, यहां पे है, तो अच्छी बच एक में होना चाहिए, अगर 2, 2 होगा, इसको इसके डिवाइट करेंगे, this by this, तो 2 बचेगा निया, इसके denominator में है, मैंने करकर नहीं दिखाया, तो ती 1 और टी 2 को कैसे? हाँ, वो भी कर सकते हैं, कर सकते हैं, okay, क्या यह पॉइंट क्लियर है यहां तक, अच्छा, अब होगा क्या, कभी कभी ऐसा हो जाता है, कभी अब्यक्टिव में भी हो जाता है, स्कूल के टीचर भी जानके डाल देते हैं, कि suppose करो, हमने जितने भी एक्स्प्रेशन किये, हमने वी विलॉस्टी लिए और थीटा एंगल लिया, यह डाग्रम मना था, इसमें हमने मैक्सिम हाइट का फॉर्मुला जो निकाला, आइब v2 sin2 theta divided by 2G, रेंज का फॉर्मुला जॉर्मुला थीटा जूर्मुला यह यह डाग्रमाرف आफीण निकाला, ठीक है आँ तक, अचा, अब इसमें कभी कभी ऐसे किवन होगा कि आपने एक ball को V velocity से project किया लेकिन जो angle V का लिया वो अब horizontal के साथ theta नहीं है अब वो vertical के साथ theta तो आप 30 degree with vertical के साथ आपने body को project किया अब इसके सारी expression change हो जाएंगे तो इससे better यह है अगर यह theta है तो ground के साथ क्या हो गया 90 minus theta तो आप अपने results को modify कर लेना जो maximum height है उसमें V square sin square theta के जगा 90 minus theta put कर लेना solve करोगे तो sin of 90 minus theta is cos square theta हो जाएगा divided by 2 जाएगा तो formula यह convert हो जाएगा range में कोई फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि हमने discuss किया था range remains same if angle is theta और 90 minus theta तो range को कुछ भी करने के जुरूती है time of flight के अंदर 2V sin of 90 minus theta तो यह से क्या convert हो जाएगा cos theta बस यह change करते हैं मैंने कहा किसी-किसी numerical में यह कि बनो हो जा कि ball का angle vertical के साथ theta है पर हमें आदत या हमारे के formula standard है वो horizontal के साथ theta में है तो हमारे जो चितने भी results है वो horizontal angle लेकर चलते हैं तो horizontal के साथ angle कितना हो गया 90 तो जहाँ-जहाँ theta है वहाँ-90 minus theta replace करो ठीक तो नई formula ज्याद करने के जो होती है पर replacements ही काम चल जाएगा झाल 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 और झाल झाल यह झाल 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 यह झाल यह यह झाल झाल यह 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 यह